हेलो फ्रेंड्स, MayriKitchen में आपका स्वागत है। और आज हम बनाने जा रहे हैं एक बहुत ही टेस्टी डेजर्ट, वो है हमारे सूजी के मालपुए, और उसे बनाना बहुत ही आसान है। तो चलिए देखते हैं उसके लिए हमें क्या-क्या चाहिए।
तो उसके लिए हमें चाहिए आधा कटोरी चीनी, तीन इलायची जो मैंने कूट दी, बादाम और Pista बारीक काट लिए, एक चम्मच ghee, एक कटोरी पानी, दो कटोरी दूध, एक कटोरी सूजी। तो इसका मार्जिन ऐसा होना चाहिए, अगर एक कटोरी सूजी है तो दो कटोरी दूध होना चाहिए। तो चलिए सबसे पहले हम चाशनी तैयार करते हैं। तो सबसे पहले हम कढ़ाई में ले लेंगे आधी कटोरी चीनी। अगर आपकी चीनी आधी कटोरी है तो पानी आपका एक कटोरी होना चाहिए। और उसके बाद इसमें हम डाल देंगे अपनी इलायची और इसको अच्छे से मूव कर लेंगे और मिक्स कर लेंगे। और साथ में हम इसमें डाल देंगे food color और इसको मिक्स कर देंगे। अभी पाँच मिनट हो गया है इसको मूव करते हुए। हमको दो या तीन तार की चाशनी नहीं बनानी। आप इसको चेक करिए ऐसे हल्के से, अगर ये आपको गाढ़ा सा लगे, चिपचिपा सा, मतलब ये तैयार हो गया है। और अब इसको ठंडा करने रख दीजिए। अब हम यहाँ पर कढ़ाई में एक कटोरी सूजी ले लेंगे। ये नॉर्मल सूजी है जिससे हम हलवा बनाते हैं, और इसको हल्का सा भून लेंगे ताकि ये थोड़ा सा ब्राउन पिंक टाइप का कलर आ जाएगा। और इसको घुमा लीजिए अच्छे से। तो देखिए भुनते हुए हमें दो मिनट हो गया है, ये अच्छे से भुन गया है। और अब हम इसमें डालेंगे दूध, दो कटोरी दूध, और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे जब तक ये पूरा साइड्स इसे छोड़ ना दें कढ़ाई का। और इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अभी दो मिनट हो गया है और आप देख सकते हैं इसने कढ़ाई के सारे साइड्स छोड़ लिए हैं। अभी आप इसको ऐसे दबाइए ताकि कोई इसमें लम्स ना रह जाएं, और फिर इसको थोड़ा सा ठंडा कर लीजिए। तो देखिए ठंडा हो गया है और अब हम इसमें एक चम्मच लगभग ghee मिलाएंगे और इसको अच्छे से गूँथ लेंगे। जैसे आटा गूँथते हैं ना, बिल्कुल वैसे ही इसको गूँथ लेंगे और आटे की तरह इसको मिक्स कर लेंगे थोड़ा-थोड़ा करके। तो ये तैयार हो गया है। अभी हम इसको दो पार्ट में डिवाइड कर लेंगे। तो अब आप इसको बेल लें जैसे रोटी बेलते हैं, और अगर ये चिपक रहा हो तो आप इसमें ghee भी लगा सकते हैं।
तो अब आप कोई भी ढक्कन यूज़ कर सकते हैं और ऐसे इसको पीसेस में काट लें अलग अलग करके। तो ऐसे करने के बाद अब हम इसको फ्राई कर लेते हैं। यहाँ पर तेल एकदम गर्म हो गया है। अब हम एक एक करके डालते हैं और इसको फ्राई कर लेते हैं और इसमें साइड से तेल इसके ऊपर उछालेंगे ताकि अच्छे से फ्राई हो सके। तो देखिए ये हो गया है, इसे हम निकालते हैं और ऐसे ही सारे फ्राई कर लेते हैं। ऐसे ही हम सारे फ्राई कर लेंगे और इसे हमें बिल्कुल हाई फ्लेम पर ही करना है, नहीं तो ये फट जाएँगी। अब ये फ्राई हो गए हैं, इसको अब हम चाशनी में डाल देंगे और इसको अगले पंद्रह मिनट तक हम चाशनी में ही रहने देंगे और इसको पलटते रहेंगे ताकि ये सब एब्जॉर्ब कर ले अच्छे से। तो देखिए पंद्रह मिनट हो गए हैं और ये कितने अच्छे दिख रहे हैं। इसके बाद हम एक एक करके ऐसे एक छन्नी लेंगे और उसमें सारे मालपुए रखते जाएंगे। ये छन्नी हमने इसलिए यूज़ करी है ताकि इसमें जो एक्स्ट्रा चाशनी होगी ना वो नीचे आ जाएगी। और इसके बाद अब हम इसमें लगा देंगे ड्राई फ्रूट। जो हमने बादाम और Pista बारीक बारीक काट के रखे थे ना वो इसमें लगा देंगे। इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और आप देख सकते हैं हमारे मालपुए बनके तैयार हो गए।
तो ये देखिए हमारे मालपुए बनके तैयार हो गए हैं और ये कितने अच्छे दिख रहे हैं। खाने में भी ये बहुत ही टेस्टी हैं। इसे बनाना बहुत ही आसान है। अगर आपके घर गेस्ट आ रहे हो तो आप इसे झटपट बना सकते हैं। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे इस पेज को लाइक, शेयर और Subscribe करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक stay home, take care, bye.